हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग class 10th math के प्रश्नावली 3.2 के प्रश्न संख्या 1 के पहले भाग को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 1 है, निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके ग्राफीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। भाग संख्या 1 है, कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक हो तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो हमें पता क्या है कि कक्षा 10 में कुल कितने विद्यार्थी हैं, तो 10 विद्यार्थी हैं, जिसमें लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक है। ठीक, तो हमें निकालना क्या है, लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात करना है, वो भी ग्राफीय विधि से। ठीक है, तो यहाँ हम लोग लड़कों और लड़कियों की संख्या को क्रमशः x और y मान लेंगे। ठीक है, तो लिखेंगे हल, माना कि लड़कों की संख्या बराबर x और लड़कियों की संख्या बराबर y है। ठीक है, तब प्रश्नानुसार देखिए सवाल में कह रहा है कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने, ठीक है, यानी लड़का और लड़की दोनों मिलाकर कितने हैं, तो 10 है। ठीक है, तो लड़का कितना है x और लड़की कितनी है तो y। ठीक है, तो x plus y और दोनों मिलाकर कितना है 10, ये हो जाएगा समीकरण 1। ठीक है, फिर आगे कहा जा रहा है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक है। ठीक है, तो लिखेंगे लड़कियों की संख्या बराबर लड़कों की संख्या से 4 अधिक है। ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, लड़कियों की संख्या क्या माने हैं y, तो ये हो जाएगा y बराबर लड़कों की संख्या क्या है x और इसमें 4 जोड़ देंगे। ठीक, अब अगर हम इसका काम करें तो क्या हो जाएगा x plus 4, क्या हो जाएगा x plus 4 जैसे वैसे लिख लेंगे और प्लस y है इधर करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का y बराबर 0। तो x minus Y और प्लस 4 जब बराबर की इस तरफ आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का 4, ये हो जाएगा समीकरण 2। समीकरण 1 और समीकरण 2 हमने निकाल लिया है। ठीक है, अब हमें ज्ञात करना है ग्राफीय विधि से हल। ठीक है, तो लिखेंगे ग्राफीय विधि से हल, ठीक है। और ग्राफीय विधि से हल करने के लिए क्या करना होता है, भुज कोटि निकालना होता है, ठीक है, मान सारणी तैयार करना होता है। तो x plus Y बराबर 10 लिखेंगे समीकरण 1 से। समीकरण 1 से समीकरण क्या है, x plus Y बराबर 10, ठीक है। तो x बराबर क्या हो जाएगा, 10 पहले लिखेंगे और प्लस का y जब इधर आएगा तो हो जाएगा माइनस का y। इसके बाद मान सारणी बनाएंगे, 1 2 3, इसमें x लिखेंगे और इसमें y लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ हमें y का मान रखना है, ठीक, और y का मान अपने मर्जी से रखना है, आप कुछ भी रख सकते हैं, कोशिश करना चाहिए कि छोटा छोटा संख्या रखें, ठीक है। तो 0 से स्टार्ट करेंगे, या रखेंगे 0, ठीक, तो ये हो जाएगा 10 माइनस y के जगह पे रखेंगे 0, ठीक है, तो 0, तो 10 में से अगर हम 0 को घटाते हैं तो क्या बचता है, 10 ही बचता है। तो y का मान 0 रखते हैं तो x का मान कितना आया, 10 आया, ठीक है, तो 10 लिखेंगे। इसके बाद y का मान अब रखेंगे 1, ठीक है, क्या रखेंगे, y का मान रखेंगे 1, ठीक है। तो 10 माइनस y, तो 10 माइनस y की जगह पे क्या रखना है, 1, तो 10 में से क्या बचेगा, 9, तो यहाँ लिखेंगे 9, और फिर y का मान अब रखेंगे 2, तो 10 माइनस 2 हो जाएगा, ठीक है, यानी क्या बचेगा, 8, ठीक। 2 रखते हैं तो क्या निकलता है, तो 8 निकलता है। तो इस प्रकार से समीकरण 1 का भुजकोटि तैयार हो गया, ठीक। अब समीकरण 2 का भुजकोटि तैयार करना है, तो समीकरण 2 है x minus Y बराबर माइनस का 4। क्या है समीकरण 2 से, क्या है समीकरण 2, x minus का y बराबर में माइनस का 4, ठीक। तो यहाँ x बराबर करेंगे माइनस का 4 पहले लिखेंगे और माइनस का y है जब बराबर के इस तरफ आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का y, ठीक। इसके बाद इसमें भी क्या करना है, मान सारणी तैयार करना है, 1 2 3, इसमें x और इसमें y। फिर यहाँ भी हमें y का मान रखना है, ठीक है, जैसे इसमें रखे हैं वैसे इसमें भी रखना है, ठीक है ना। तो y का मान पहले रखेंगे 0, क्या रखेंगे, 0। तो अगर हम y का मान रखते हैं 0 तो क्या हो जाएगा, माइनस का 4 और प्लस y के जगह पर क्या रखना है, 0 रखना है, ठीक है। तो क्या बचेगा, माइनस 4 में अगर हम 0 जोड़ेंगे तो कितना आएगा, माइनस का 4 ही आएगा, तो इसमें लिखेंगे माइनस का 4। अब रखेंगे 1, क्या रखेंगे, 1। तो y का मान अब रखेंगे 1, तो ये हो जाएगा माइनस का 4 और प्लस का 1, क्या आएगा, माइनस का 3 आएगा, क्या आएगा, माइनस का 3, ठीक। अब रखेंगे 2, ठीक, तो यहाँ हो जाएगा y का मान अगर 2 रखते हैं तो माइनस का 4 प्लस का 2, यानी कि ये आ जाएगा माइनस का 2, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे माइनस का 2, ठीक। समीकरण 1 और समीकरण 2 का मान सारणी अब तैयार हो चुका है। अब हमें इसे ग्राफीय विधि से सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये है हमारा ग्राफ पेपर, ठीक है। इसमें एक लाइन ऐसे खींचना है, सीधा और एक लाइन खींचना है ऐसे, ठीक है। इधर होता है प्लस का x और इधर होता है माइनस का x, ठीक है। और ऊपर हो जाएगा प्लस का y और नीचे हो जाएगा माइनस का y, ठीक है। ये मूल बिंदु होता है, इसका मान होता है 0, 0। रेंज लेंगे तो एक का ले लेते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक। -1 -2 -3 -4, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और नीचे हो जाएगा माइनस में -1 -2 -3, ठीक। अब देखते हैं समीकरण का भुजकोटि कितना निकला था, तो x का मान 10 और y का मान 0, ठीक है। x का मान 10 और y का मान 0, ए बिंदु हो जाएगा। इसके बाद x का मान 9 और y का मान 1, x का मान 9 और y का मान 1, ठीक है। तो 9 के ऊपर और 1 के इधर ए बिंदु हो जाएगा। इसके बाद x का मान 8 है और y का मान 2 है, तो x का मान 8 और y का मान 2, ठीक, 8 के ऊपर और 2 के इधर ए बिंदु हो जाएगा। अब तीनों बिंदु से होते हुए एक लाइन खींचेंगे इस तरीके से, ये हमने खींच लिया, ठीक है। और देख लेते हैं समीकरण 2 का कितना है, तो समीकरण 2 का है x का मान माइनस का 4 और y का मान 0, तो x का मान -4 और y का मान 0, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद x का मान -3 और y का मान 1, x का मान -3 और y का मान 1 यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद x का मान -2 और y का मान 2, तो x का मान -2 और y का मान 2, ये बिंदु आ जाएगा, ठीक है। अब इस तीनों बिंदु से होते हुए एक लाइन खींचेंगे, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसका नाम भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो जाएगा 10, 0, ये हो जाएगा 9, 1 और ये हो जाएगा 8, 2, ठीक। और इधर -4, 0, ये हो जाएगा -3, 1 और ये हो जाएगा -2, 2, ठीक है। अगर आप चाहें तो समीकरण का नाम भी लिख सकते हैं। पहला समीकरण कितना है, पहला समीकरण है x plus Y, क्या है, x plus Y बराबर 10, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं x plus Y बराबर 10, ठीक। और सेकेंड समीकरण कितना है, तो ये है x minus Y बराबर माइनस का 4, क्या है, x minus Y बराबर माइनस का 4, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि ये दोनों लाइन कहाँ पे क्रॉस कर रहा है, ठीक है, यानी कि कहाँ पे टच कर रहा है, ठीक है। एक दूसरे को ये दोनों लाइन इस बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है। तो ये जो बिंदु है, ये बिंदु 3 के ऊपर है, किसके ऊपर है, तो 3 के ऊपर है, है ना, और 7 के इधर है, ठीक है। तो ये जो 3 है किसका मान है, x का मान है, और इधर है y का मान, ठीक। तो x का मान क्या आया, x का मान आया 3 और y का मान कितना आया, तो y का मान आया 7। क्या आया, 7, ठीक है। तो x हमने क्या माना था, देखिए x हमने माना था लड़कों की संख्या, ठीक है। तो x का मान कितना आया, 3, ठीक है ना। तो लड़कों की संख्या क्या निकला, 3 निकला, यही क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है, लड़कों की संख्या। और लड़कियों की संख्या क्या माना हुआ है, y, ठीक है। तो y क्या है, 7, तो ये हो जाएगा लड़कियों की संख्या, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्ले लिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।